जय हिंद दोस्तों। दोस्तों बहुत ही खतरनाक सी खबर आ रही है और ख़तरनाक खबर ये है कि इस समय पर रोमानिया के अंदर, रोमानिया ब्लैक सी के अंदर रोमानिया के दो प्लेन्स जो हैं वो NATO ने मार गिराए हैं। सॉरी, दो प्लेन्स, एक Plane है और एक हेलीकॉप्टर है, उस वो क्रैश हो गया है और काफ़ी ज़्यादा नुकसान है। जैसे अगर आप रॉयटर्स की खबर देखें, जो मेरे ख्याल से काफ़ी ज़्यादा, मेरे ख्याल से क्या नॉर्मली काफ़ी ज़्यादा बहुत ट्रस्टवर्दी एक न्यूज़ चैनल है, न्यूज़ एजेंसी है, वो बता रही, उसका जो हेड हेड है, ये क्या नाम है, हेडलाइन है, वो ये है कि seven dead in Romanian military rescue operation helicopter crash. असलियत में मामला क्या था कि रशियन मिलिट्री का मिग 21 लेली जो लॉन्चर था वो dropped off the radar has crashed. मतलब मिग 21 एक Plane था जो क्रैश हो गया और उसी हिसाब से उसी को ढूँढने के लिए दूसरा जो Plane गया वो भी क्रैश हो गया। इसी तरीके से मिग एयरक्राफ्ट जो है वो डिसअपियर हुआ और उसके बाद हेलीकॉप्टर जो भेजा वो भी क्रैश हो गया। ये रोमानियन इनसाइडर की एक न्यूज़ है। अब मोटे तौर पर देखा जाए तो ये मामला है क्या, रोमानिया का क्या है और NATO का इसमें क्या रोल है और NATO का एकदम से वो क्या आ गया और इसमें World War 3 की सिचुएशन किस तरीके से बन रही है, इस चीज़ के ऊपर डिस्कशन करेंगे। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट ये कि दोस्तों अगर मेरे चैनल को आप पसंद करते हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि जल्दी से जल्दी मेरी वीडियोज़ आप तक पहुँच सके। और दूसरी एक रिक्वेस्ट कि अगर आप आए एक इन्फॉर्मेशन की अगर आप यूपीएससी या पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो आप को एनसीईआरटी के बेसिक कंसेप्ट्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी और इसी एनसीईआरटी के बेसिक कंसेप्ट्स के लिए हम लोगों का एक एनसीईआरटी का बेसिक बैच लॉन्च किया है हमने, जो कि एनसीईआरटी के बेसिक कंसेप्ट्स ही करवाएगा। 6 से लेकर 12 तक के सभी कंसेप्ट्स आपके क्लियर करवा दिए जाएंगे। 500 रुपीज़ पर मंथ फीस है, तो जल्दी से जल्दी आप इसके अंदर ज्वाइन कर सकते हैं। अब आज अब आ जाते हैं मामला कि असलियत में मामला क्या है और रोमानिया का ये इशू क्या है। तो अगर आप यहाँ पर मोटे तौर पर देखें तो दोस्तों कहानी यहाँ पर ब्लैक सी की है। ब्लैक सी में यहाँ ये यूक्रेन जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा कलेश इस समय पर चल रहा है, लड़ाई झगड़ा काफ़ी ज़्यादा। दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे तो इस ब्लैक सी में ये क्रीमियन रीजन जहाँ पर 2014 में रशिया इसे यूक्रेन से छीन चुका है और इस ये ओडेसिया और जितने भी ये शहर हैं इन सब के ऊपर इस समय पर यूक्रेन से रशिया की खुलकर लड़ाई चल रही है। लेकिन यहाँ एक जो बॉर्डर लगता है वो बॉर्डर कंट्री है रश रोमानिया। यहाँ ये जो रोमानिया और बुल्गारिया हैं ये NATO के मेंबर्स हैं और NATO के मेंबर्स होने की वजह से असलियत में टेंशन यहीं पर है कि रोमानिया और रोमानिया के जो मिग 21 Plane था वो असलियत में इस पूरे इलाके की रेकी टाइप कहो या कुछ भी वो करने गया था कि कहीं ऐसा ना हो कि रशियंस जो हैं वो आ, गलत एरिया में एंट्री कर जाएं या उसकी पोजीशन लेने या कुछ भी, लेकिन सीधा उसके ऊपर हमला हुआ और वो डिसअपियर हो गया रेडार से।
उसे ढूँढने के लिए गया जो हेलीकॉप्टर था वो भी गायब हो गया। यानी कहीं ना कहीं ये सिचुएशंस है। असलियत में इसी सिचुएशन का डर था कि कई बार क्या होता है ना दोस्तों, अगर आप वर्ल्ड वॉर वन देखें तो वर्ल्ड वॉर वन की सिचुएशन को यदि आप देखते हैं या वर्ल्ड वॉर टू की सिचुएशन को अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर असलियत में खासकर world war one, world war one के बारे में हम जब बच्चों को पढ़ाते हैं तो असलियत में हम ये कहते हैं कि वर्ल्ड वॉर वन एक ऐसा वर्ल्ड वॉर था जहाँ पर, या एक ऐसी सिचुएशन थी वर्ल्ड वॉर वन से पहले कि no country wanted to have a war with each other, they were playing the policy of brinkmanship. कोई कंट्री एक दूसरे से युद्ध नहीं करना चाहती थी, वो सिर्फ और सिर्फ पॉलिसी ऑफ ब्रिंकमैनशिप यानी कि गुर्राने की नीति के ऊपर भरोसा था कि सामने वाले को डराया जाए, गुर्राया जाए, दबाया जाए। और वर्ल्ड वॉर वन हुआ किस लिए कि प्रिंस फर्दिनंद की एक गैब्रिलियो नाम के बंदे ने हत्या कर दी और साइबेरिया, सर्बिया, ये रहा सर्बिया, सर्बिया जैसे देशों को ये लगने लगा था कि अगर इनकी नहीं सुनी गई, इनकी कोई सुनने वाला नहीं है और अगर नहीं सुनेंगे तो कम से कम ऐसा कोई इंसिडेंट हो जिससे पूरी दुनिया इनकी तरफ आकर खड़ा हो जाए। अब यहाँ मामले को समझिए, यहाँ पर यूक्रेन के साथ भी ऐसा ही है कि यूक्रेन इस समय पर रशिया से पिट रहा है और बुरी तरह पिट रहा है और यूक्रेन जो NATO कंट्रीज़ हैं और जो दूसरे देश हैं वो किसी भी तरीके से यूक्रेन के फेवर में आते हुए नज़र नहीं आ रहे। वो यूक्रेन को हथियार सप्लाई कर रहे हैं, वो गोला बारूद सप्लाई कर रहे हैं, वो पैसे दे रहे हैं, सब कुछ दे रहे हैं, लेकिन इस युद्ध में रशिया के खिलाफ कूदने की हिम्मत नहीं कर रहे। और कहीं ना कहीं रशिया भी इस चीज़ को जानता है कि वो लोग नहीं आएंगे तो मैं जब चाहूँ जितना चाहूँ यूक्रेन को पीट सकता हूँ। अब ऐसी सिचुएशन में जब यहाँ ये क्रिटिकल सिचुएशन क्रिएट हो जाए तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक डर्टी पॉलिटिक्स का स्कोप बना रहता है। डर्टी पॉलिटिक्स का स्कोप ये कि असलियत में करेगा कोई, नाम किसी का लगा दो। जैसे भारत की राजनीति में भी अगर आप देखें तो इलेक्शन के अंदर लोगों के इमोशंस को भड़काने या कुछ ऐसा सिचुएशन क्रिएट करने के लिए जिससे लोग नाराज़ हो जाएं और दूसरे के ऊपर उसका आरोप लगे, उससे फ़ायदा इलेक्शन लड़ने वाले को मिलता है। यहाँ पर भी यूक्रेन के भारत में भी तुम देखोगे कि कई बार एक दूसरी पार्टी के ऊपर आरोप लगते हैं कि जी कुरान हाथ में रख दी या फिर बजरंगबली के हाथ में कुरान रख दी। हालांकि बांग्लादेश का इशू था, गुरु ग्रंथ साहिब के पन्ने फटे हुए मिले, कुरान साहिब के पन्ने फटे हुए मिले, कुछ में कुरान के जो पन्ने थे वो नाली में फेंके हुए मिले, कईयों ने गीता और रामायण फाड़ के फेंक दी। तो ऐसे में ये इसे कहते हैं डर्टी पॉलिटिक्स, गंदी राजनीति। ये डर्टी पॉलिटिक्स यानी गंदी राजनीति जो होती है, इसमें फ़ायदा हमेशा कमज़ोर आदमी को मिलता है जो भावनाओं का जिसे समर्थन चाहिए होता है।
और ताकतवर जो है वो हमेशा इस चीज़ से बचकर निकलने की कोशिश करेगा। यहाँ अगर आप इन दो प्लेन्स को देखें तो कहीं ना कहीं अगर ये जो दो प्लेन्स जो रोमानिया के जो दो प्लेन्स हैं ये अगर गिरा दिए गए तो रोमानिया के प्लेन्स गिराने का सीधा सीधा मतलब ये है कि जैसे NATO के प्लेन्स गिरा दिए गए हों। रोमानिया के प्लेन्स गिराने का सीधा मतलब ये है क्योंकि रोमानिया NATO का सदस्य देश है तो इसीलिए इसका आर्टिकल फोर और फाइव जैसे ही एक्टिव होंगे, आर्टिकल फोर फाइव और यानी NATO कंपल्शन में आ जाएगा रशिया पे हमला करने का। अब यहाँ सिचुएशन ये है कि इस हमले से फ़ायदा किसको होगा? इस हमले से अगर फ़ायदा होता हुआ दिखाई दे रहा है तो सिर्फ और सिर्फ यूक्रेन को सीधे सीधे फ़ायदा होता दिखाई दे रहा है, वरना मेरा मानना ये है मेरा मानना ये है कि ना तो रशिया चाहेगा कि यूक्रेन पर और माल्दोवा पर हमला करके कब्जा करते हुए NATO का कोई देश उससे आकर लड़े, और ना ही NATO चाहेगा कि वो अपने सर एक लड़ाई ओढ़ ले। ना ही यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि रशिया, जैसे टर्की है, टर्की NATO का मेंबर है लेकिन टर्की यूनाइटेड यूरोपियन यूनियन का मेंबर नहीं है। टर्की अगर चाहे, टर्की का एक पूरी की पूरी सिंपैथी यूक्रेन के साथ है, लेकिन टर्की और टर्की ऐसे सिग्नल भी क्रिएट कर रहा है कि ये जो सी ऑफ मारमारा, यहाँ देखो देखो दोस्तों मेन बात यह है, यहाँ पर आपको ब्लॉकेड्स नज़र आ रहे होंगे कि यहाँ असलियत में अगर आप इसे मोटे तौर पर देखो तो यहाँ पर बॉस्फोरस स्ट्रेट है, बॉस्फोरस स्ट्रेट है और यहाँ पर ये डार्डिनेल्स स्ट्रेट है यानी जल संधि है। इन दोनों स्ट्रेट्स से ही जो शिप्स हैं वो क्रॉस करते हैं, इन्हीं दोनों स्ट्रेट्स से ये जो शिप्स हैं ये क्रॉस करते हैं और ब्लैक सी के अंदर जाते हैं। याद रखिएगा फैक्ट्स में एक तरफ Aegean Sea, Dardanelles Strait, Sea of Marmara, Bosphorus Strait, Black Sea. हम ऐसे याद करते थे B B M D A, B B M D A याद कर लेते थे ताकि हमारे को ये सीरीज याद हो जाए कि Black Sea, Bosphorus Strait, Marmara Sea, Dardanelles और Aegean, B B M D A याद हो जाता था तो हम मतलब पूरी सीरीज याद कर लेते थे। आप भी याद कीजिएगा, पेपर में आ सकता है कि ऑर्डर क्या है। अब आप यहाँ समझिए, यानी टर्की ने रशिया के शिप्स जो वॉरशिप्स थे उन्हें ब्लैक सी में एंट्री करने से मना कर दिया ताकि आप वो शिप्स अगर अंदर पहुंचेंगे तो प्रॉब्लम क्रिएट होती हुई नजर आएगी। यानी यहाँ ना तो टर्की दिखाई दे रहा लड़ता हुआ, ना ही NATO लड़ता हुआ दिखाई दे रहा। तो असलियत में ये कॉन्स्पिरेसी है क्या?
असलियत में अब क्या होगा, कॉन्स्पिरेसी यानी जो षड्यंत्र है, तो अब ब्लेम गेम शुरू होगा। और जैसे ही ब्लेम गेम यहाँ पर दोस्तों शुरू होगा, इस ब्लेम गेम का सीधा असर आपको दिखाई देगा कहीं ना कहीं। Now no one is going to take responsibility, कोई इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेगा। लेकिन यहाँ पर आपको पीस के मामले में कोई भी अपने आप को ताकतवर दिखाने की कोशिश करेगा और कई मामलों में ऐसा होता है कि शांति की बात करने वाला ही कायर कहलाएगा। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में यही सिचुएशन थी, जिस असलियत में प्रेस का, मीडिया का उस समय पर इतना ज़बरदस्त दबाव था कि अगर कोई भी राजनेता छोटी सी बात पीस की या शांति की कर लेता तो वो भी उस टाइम पर कमज़ोर या कायर कहलाता और उसका जो ग्राफ था पॉपुलैरिटी का गिरने लग जाता। वही सिचुएशन इस टाइम पर यहाँ पर है कि पीस जो है उस पीस ट्रीटी का मायने क्या थे वो देखी जाएगी। मतलब पीस एक इस समय पर बात जो करेगा, लेकिन अभी भी उम्मीद ये है कि अगर कोई भी नेता, जैसे हमारे मोदी जी हैं या इस लेवल का कोई भी एक बड़ा नेता, इस लेवल का कोई भी बड़ा नेता बीच में आकर बीच बचाव करें और कहीं ना कहीं दोनों ग्रुप्स के अंदर एक कंस्ट्रक्टिव रोल प्ले करें शांति स्थापित करने का, तो शायद ये वर्ल्ड वॉर रुक सकता है। वरना जिस तरीके से अमेरिका और रशिया की इस समय पर सिचुएशंस हैं, तो अमेरिका और रशिया आमने सामने हैं और यहाँ पर कहीं ना कहीं एक ब्लेम गेम और डर्टी पॉलिटिक्स अगर शुरू हो जाएगी तो ये कहीं ना कहीं NATO वर्सेस रशिया हो जाएगा। और NATO वर्सेस रशिया जिस समय हो गया तो मजबूरी ये हो जाएगी कि चाइना को यहाँ पर कुछ ना कुछ ऐसा करना पड़ेगा ताकि रशिया के ऊपर दबाव कम हो। और जैसे ही रशिया के ऊपर दबाव कम करने के एफर्ट शुरू होंगे, चाइना अगर यहाँ पर आएगा तो ना चाहते हुए भी Japan, Taiwan, Australia, India, America इधर भी लड़ पड़ेंगे। तो ये जो वॉर अभी तक केवल और केवल यूक्रेन और रशिया के बीच में है, ये वॉर वर्ल्ड वॉर में कन्वर्ट होती हुई नज़र आ जाएगी। कोई भी ग्रुप इस समय पर पीछे हटने की सिचुएशन में नहीं होगा और यहाँ से World War 3 situation create हो जाएगी। और अगर गलती से रशिया जिस तरीके से अपना न्यूक्लियर बटन के ऊपर हाथ लगा कर बैठा हुआ है कि भाई हम न्यूक्लियर बटन दबा देंगे, अगर एक बार रशिया जैसी, रशिया या ऐसा ही कोई देश ऐसी कोई इर्रेस्पॉन्सिबिलिटी कर लेता है तो समझ लीजिए शायद दुनिया की आधी आबादी ख़त्म हो जाए। कम से कम यूरोप तो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि इन्हीं में से ही जितने दुनिया में देशों के पास परमाणु बम है उसमें से तीन बड़े देश यूरोप के अंदर हैं। आगे क्या होगा वो तो वक्त बताएगा, लेकिन इस समय पर सिचुएशंस और ज़्यादा क्रिटिकल हो चुकी हैं और ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशंस हो चुकी हैं। रिजल्ट्स जो हैं वो भयावह होंगे, ये समझ लीजिएगा। तो दोस्तों अभी इस वीडियो में इतना ही।